Hi friends, welcome to Knowledge Refresher. Today we are starting with the topic rivers of J&K, that is और geography of Jammu and Kashmir, जो कि आने वाले JKSSB के exams में सिलेबस में गिवन है, तो इसके बेस पे exams में क्वेश्चन आने हैं। ये रिवर्स भी उसी के अंडर आता है। तो फर्स्ट जो इम्पोर्टेंट रिवर्स है जम्मू एंड कश्मीर की, पहली रिवर है the Chenab river. River Chenab जो मेन इंपॉर्टेंट रिवर है जम्मू कश्मीर की, originates from two river Chandra and Bhaga in Lahaul and Spiti district of HP Himachal Pradesh. ये चेनाब रिवर है, ये टू रिवर से निकली हुई है, जो दो नदियाँ या स्ट्रीम्स कह लो उनको, चंद्र और बागा दो छोटी छोटी स्ट्रीम्स हैं या रिवर्स जो भी होंगी, तो उनको लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट है हिमाचल से, वहाँ से निकलती है ये चेनाब रिवर। तो इन दोनों के कंबाइन जो निकलती है तो वहाँ से कम्बिनेशन होकर चेनाब रिवर बनती है ये आगे। पॉपुलरली नोन एज चंद्रभागा, क्योंकि ये चंद्र और भागा से मिलकर बनी है, दो स्ट्रीम से मिलकर बनी है, तो उसको चंद्रभागा भी बोला जाता है इस चेनाब रिवर को। Enters J and K near Padder in Kishtwar. Jammu Kashmir में ये एंटर कहाँ करती है? किश्तवाड़ में एंटर करती है। पाडर जो पाडर एरिया जो जम्मू किश्तवाड़ डिस्ट्रिक्ट का, वहाँ से ये जम्मू कश्मीर में एंटर करती है। हिमाचल से फिर ये जम्मू कश्मीर में एंटर करके फिर जम्मू कश्मीर से ये पाकिस्तान में चले जाती है, अरेबियन सी में मिल जाती है चेनाब रिवर। तो टोटल लेंथ इसकी जो है 974 किलोमीटर है। Flows through plains of Jammu and then enter Pakistan. Kishtwar में एंटर जब करती है उसके बाद ये किश्तवाड़ से होते हुए रामबन से, उसके बाद ये रामबन से होते हुए रियासी, अखनूर, जम्मू से फिर ये कि उधर जम्मू नहीं सॉरी अखनूर, रामबन से रियासी से वहाँ से उसके बाद ये पाकिस्तान में एंटर कर जाती है रिवर। डिफरेंट डैम्स हैं इस रिवर पे, जैसे सलाल हो गया, दूल हस्ती पावर प्रोजेक्ट हो गया, बगलिहार डैम हो गया, ये सारे डैम्स डिफरेंट डैम्स बनाए गए हैं इस चेनाब रिवर पे। World's highest railway bridge taller than Eiffel Tower on this river in Reasi district. इस रिवर पे दुनिया का सबसे ऊंचा जो रेलवे का ब्रिज है, जो पुल, रेलवे पुल है सबसे ऊंचा, वो चेनाब रिवर पे बनाया जा रहा है रियासी डिस्ट्रिक्ट में, जो जिसकी हाइट एफिल टावर है जो उससे भी ऊंची हाइट है इसकी रेलवे ब्रिज की। रियासी डिस्ट्रिक्ट में बनाया जा रहा है ये जो उधमपुर को श्रीनगर के कटरा रेलवे, उधमपुर कटरा रेलवे लाइन है, इसको बनिहाल श्रीनगर रेलवे लाइन के साथ ये जोड़ेगा ये पुल। उसके बाद Ranbir and Pratap canal from form near Akhnoor then flows to Jammu. Ranbir canal और प्रताप कैनाल दो कैनाल्स हैं, ये अखनूर में इससे बनाई जाती हैं। जब ये चेनाब अखनूर वाली साइड होता है तो वहाँ से ये दो कैनाल्स बनाई जा, वही रणबीर कैनाल और प्रताप कैनाल बनाई जाती हैं कि ताकि डिफरेंट पर्पज़ के लिए ये जो पानी है चेनाब का यूज़ किया जा सके।
और ये जम्मू से फ्लो करती हैं ये दोनों कैनाल्स, रणबीर कैनाल और प्रताप कैनाल। उसके बाद नेक्स्ट जो है वो है झेलम रिवर। इन जो झेलम रिवर है ये भी इम्पोर्टेंट रिवर है जम्मू कश्मीर की। Rises from Verinag spring in Anantnag district. ये जो रिवर है ये वेरीनाग स्प्रिंग एक जो चश्मा है वेरीनाग, वहाँ अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट में, वहाँ से ये रिवर निकलती है। Commonly known as the Veth, Veth इसका नाम जो कॉमन उधर के लोकल लोग इसको बोलते हैं, वेथ बोलते हैं। Sanskrit name is Vitasta in Rigveda. Rigveda में इसका नाम वित्स्ता था, वित्स्ता जो ऋग्वेद में इसका नाम उस टाइम नाम था इसका, अब इसका नाम झेलम रिवर है। टोटल लेंथ 725 किलोमीटर, 725 किलोमीटर इसकी टोटल लेंथ है। In Kashmir valley length is 203 kilometre. Kashmir valley में इसकी जो इंडिया का पोर्शन है उसमें इसकी लेंथ टू टू हंड्रेड थ्री किलोमीटर है, सॉरी 203 किलोमीटर। तो बाकी जो है ये इंडिया के बाद पाकिस्तान में एंटर होती है, तो बाकी लेंथ इसकी वहाँ मतलब टोटल 725 है, उसमें से 203 किलोमीटर इंडिया में है इसकी length. Tributaries are Lidder river, Khanabal, Neelum river, Sindh river. इसकी जो ट्रिब्यूटरीज हैं डिफरेंट जो इसके साथ मिलती हैं रिवर के झेलम के साथ, लिदर रिवर आ गई जो खन्नाबल में इसके साथ मिलती है, झेलम रिवर के साथ, खन्नाबल अनंतनाग वाली साइड ही है। कश्मीर वैली, कश्मीर प्रोविंस डिवीज़न इसी में, कश्मीर डिवीज़न में ये खन्नाबल लिदर रिवर मिलती है वहाँ। उसके बाद नीलम रिवर आ गई मुजफ्फराबाद में मिलती है जाके। सिंध रिवर शादीपुरा जगह एरिया है जो वहाँ मिलती है ये सिंध रिवर झेलम रिवर से। उसके बाद next from Srinagar flows through Wular lake, Baramulla, Uri then to Pakistan. पहले ये श्रीनगर से जब ये अनंतनाग से श्रीनगर वाली साइड फ्लो, उसके बाद वुल्लर लेक में फ़्लो करती है, वहाँ से वुल्लर लेक में चल जाती है और वुल्लर लेक से निकलती है दोबारा ये रिवर झेलम रिवर। तो ये बारामूला से होते हुए उड़ी डिस्ट्रिक्ट जो बारामूला है वहाँ से उसके बाद उड़ी एरिया से होते हुए ये पाकिस्तान में एंटर हो जाती है फिर ये रिवर, और उसके बाद बाकी ये पाकिस्तान में फ़्लो करती है रिवर, फिर अरेबियन सी में चल जाती है। तो dams like Uri, Kishan Ganga etcetera on this river. इस रिवर पे भी कई सारे डैम्स जो बनाए गए हैं, जैसे उड़ी डैम हो गया, किशन गंगा डैम है, एक हाइड्रो प्रोजेक्ट है, तो ये भी इस रिवर पे बनाया गया है। उसके बाद नेक्स्ट जो है वो है तवी रिवर। तवी रिवर के बारे में कुछ main points. Originate from Kailash Kund glacier in Bhaderwah. Bhaderwah में कैलाश कुंड ग्लेशियर है जो कैलाश कुंड मैक्सिमम पता ही होगा सबको, तो वहाँ से ये तवी रिवर निकलती है। Flows through the district of Doda, Udhampur and Jammu and then to Pakistan. Doda से निकलते हुए जो भद्रवाह एरिया ये डोडा डिस्ट्रिक्ट में आता है, डोडा से निकलते फिर उधमपुर में है, उसके बाद जम्मू से होते हुए ये पाकिस्तान में चली जाती है तवी रिवर। तो according to Hindus river was brought to Jammu by Raja Pair Devta now known as Baba Pahar.
पैड मतलब लोकल लैंग्वेज में उसको पैड बाबा बोलते हैं, जो हिंदू मान्यता के अनुसार इसको कहा जाता है कि जो तवी रिवर को जम्मू में राजा पैड उस टाइम राजा पैड देवता राजा थे तो उन्होंने इसको जम्मू में लाया था। तो उसके बाद उनको राजा बनाया गया था फिर जम्मू का। तो जिनको जो आज की डेट में जैसे बाबा पैड जो बोला जाता है वो इसी जगह इन्हीं इसी जगह को बोला जाता है जहाँ वो रहते थे। Length of river is 141 kilometre. इस रिवर तवी रिवर की लेंथ 141 किलोमीटर है टोटल इसकी length. Major left bank tributary of Chenab joins Chenab at R S Pura then enters Pakistan. ये लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी मतलब चनाब की लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है ये तवी रिवर। इसको चनाब से मिलती है लेफ्ट साइड पे। कहाँ मिलती है? आर एस पुरा में जाके ये चनाब के साथ मिलती है तवी रिवर। तो उसके बाद ये पाकिस्तान में एंटर हो जाती है, तो ये लेफ़्ट साइड से मिलती है चनाब को जाके। उसका construction of artificial lake on river Tawi at Bhagwati Nagar. तो भगवती नगर जो जम्मू में आता है तो वहाँ पे आर्टिफिशियल लेक बनाई जा रही है तवी रिवर पे, तो टूरिस्ट अट्रैक्शन के लिए, ताकि टूरिज़्म भी बढ़ाया जा सके। और उसके बाद आता है नेक्स्ट जो है रावी रिवर, जो जम्मू कश्मीर की फेमस रिवर है Ravi. Rises in Bara Bhangal Kangra district of Himachal Pradesh. Bara Bhangal जो डिस्ट्रिक्ट है हिमाचल प्रदेश, बारा बंगल एरिया है, सॉरी कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट है हिमाचल प्रदेश की, वहाँ से ये रावी रिवर निकलती है। लेंथ is seven twenty kilometre, इसकी लंबाई जो है 720 किलोमीटर है। Trans boundary river one side J and K another side Punjab. Trans boundary river भी बोला जाता है इसको क्योंकि ये जे एंड के और पंजाब के बॉर्डर पे है ये रिवर। इसके एक साइड जम्मू कश्मीर है और दूसरी साइड पंजाब है। रावी पे पुल भी बना हुआ है उस पर ये जो रिवर जब ये कनेक्ट कर, जहाँ लखनपुर वाली साइड ये कनेक्ट होती है। तो major tributaries are Siawa, Basohli, Ujh, Budhil and Nai. जो इसकी मेजर ट्रिब्यूटरीज हैं जो इस नदी रावी रिवर के न, रावी नदी है उसके साथ मिलती हैं। सियावा जो बसोली में इसके साथ मिलती है, उज्ज आगे नैनकोट जगह है एक, वहाँ मिलती है ये उज्ज रिवर। उसके बाद बुद्धिल आगे नई ये का हिमाचल में ही मिलती हैं rivers. Known as river of Lahore, इसको रहो लाहौर की रिवर, रिवर ऑफ लाहौर बोला जाता है इसको, क्योंकि इसके बाद ये फिर पंजाब से होते हुए ये फिर पाकिस्तान में एंटर करती है, तो इसको रिवर ऑफ लाहौर बोला जाता है। Ranjit Sagar dam है multipurpose project on river at Theen village. Ranjit Sagar dam जो इस रिवर पे बनाया गया है वो मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट है, टूरिस्ट पॉइंट ऑफ अट्रैक्शन से भी और हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट भी है इलेक्ट्रिसिटी बनाने के लिए। तो ये कहाँ बनाया गया? थीन विलेज है जो कठुआ में वही रंजीत सागर डैम बनाया गया है रावी रिवर पे। तो according to Indus water treaty river water is allocated to India. Indus water treaty के अकॉर्डिंग जो रिवर का, इस रवि रिवर का पानी है ये इंडिया पूरा इसको यूज़ कर सकता है, लेकिन बाकी जैसे जो इंडस होगी रिवर चेनाब वगैरह उनका पूरा पानी इंडिया यूज़ नहीं कर सकता। वो इंडस वाटर ट्रीटी के अकॉर्डिंग जो साइन हुआ इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, तो इंडिया रिवर रावी का पूरा पानी यूज़ कर सकता है।
और कोई भी डैम वगैरह कुछ भी इस रिवर पे बना सकता है। वो है Ujh river. Originates in Kailash mountain near Bhaderwah hills. Kailash पर्वत से ये उज्ज नदी निकलती है, भद्रवाह हिल्स के पास है कैलाश पर्वत जो ये भद्रवाह में है, उधर से पास में भद्रवाह पहाड़ जो है वहाँ उसके पास है। Tributary of Ravi river, Ravi नदी है जो कठुआ में बहती है, उसकी ट्रिब्यूटरी है ये, उसके साथ मिलती है रिवर बाद में ये नदी। Flows through Kathua district, Indian Punjab and Pakistan Punjab. Kathua district से होते हुए ये इंडियन पंजाब जो इंडिया का पंजाब है वहाँ से फिर ये पाकिस्तान पंजाब में चल जाती है। And length of river in Kathua district is 65 kilometre. Kathua district में इसकी लंबाई 65 किलोमीटर है। Ujh barrage is constructed on this river at village Jasrota. Ujh barrage जो बांध बनाया जा रहा है इस रिवर पे, जसरोटा विलेज जसरोटा में बनाया जा रहा है उज्ज नदी के ऊपर। उसके बाद नेक्स्ट जो है वो है किशन गंगा और नीलम रिवर। किशन गंगा नदी या फिर नीलम नदी भी बोला जाता है इसको। ओरिजिनेट्स फ्रॉम किशनसर लेक, ये, ये किशनसर लेक से निकली हुई है Kishan Ganga river. Joins Jhelum river at Muzaffarabad. Muzaffarabad जो पाकि उसमें वहाँ पे ये झेलम नदी के साथ मिलती है ये किशन गंगा नदी। उस flows through Gurez Kashmir valley then to Pakistan. Gurez जो कश्मीर वैली में है वहाँ से होते हुए फिर ये पाकिस्तान में चली जाती है नदी। 245 किलोमीटर इन लेंथ, 245 किलोमीटर इसकी लंबाई है। Kishan Ganga hydro electric project on this river. इस नदी पे जो किशन गंगा नदी है इस पे किशन गंगा हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट बनाया गया जो डैम टाइप जिससे इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस की जाती है, तो उसका नाम है किशन गंगा हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट। और भी डैम बनाए जाने अभी कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट किए गए हैं कि इसके ऊपर बनाए जाएंगे इस नदी पे।